देख रहे हैं SK STUDY POINT SILIGURI का यह वीडियो जिसमें हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं national achievement survey 2021 को। आप अपनी स्क्रीन पर जो इन्फॉर्मेशन देख रहे हैं उसमें हम लोग बात करेंगे CHIT AND DRAW METHOD के बारे में। CHIT AND DRAW METHOD आप नाम से ही समझ पा रहे हैं कि ड्रॉ करना है और सिलेक्ट करना है कि किसको हिस्सेदारी दी जाए या फिर कौन भाग लेने जा रहा है। तो यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कौन सा स्कूल सेलेक्ट हुआ है, आप जान चुके हैं। देख रहे हैं कि जो स्कूल सेलेक्ट हुआ है उसमें अगर दो तीन सेक्शन हैं, जैसे मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे क्लास फाइव सेलेक्ट हुआ है आपके स्कूल का, तो उसमें अगर दो तीन सेक्शन हैं तब जाकर उसमें लॉटरी होगा, मतलब CHIT AND DRAW होगा, और उसके बाद में फाइव ए बी सी में से कोई एक सेक्शन सेलेक्ट होगा। उसके बाद में जो स्टेप होगा वही CHIT AND DRAW METHOD कहलाएगा। तो उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। उसके पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता देता हूँ ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। अगर आपके स्कूल में आपके सेक्शन में तीस बच्चे से कम है तब तो यह स्टेप लागू नहीं होगा, ठीक है। अगर सेक्शन ए बी सी करके आपके सेक्शन में नहीं है तो उसका नाम ए बी सी करके दिया जाएगा। इस तरह की इम्पोर्टेंट है। तो मुझे यह जानकारी है कि हिंदी मीडियम वाले स्कूलों में बच्चों की संख्या तीस से ज़्यादा ही है, इसलिए बाद वाला स्टेप सब आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए जान के रखिए कि किस तरह से आपके बच्चे सेलेक्ट होने जा रहे हैं या फिर आप लोग सेलेक्ट होने जा रहे हैं। कुछ बच्चे कमेंट कर रहे थे, बता रहे थे, पूछ रहे थे कि सर मेरे सेक्शन में, मेरे क्लास में टू सिक्सटी बच्चे हैं या फिर इतने स्टूडेंट्स हैं, तो क्या सभी का एग्ज़ाम होगा? तो बता दूं, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि कितने को सिलेक्ट किया जाएगा। तो देखिए, सबसे पहले CHIT AND DRAW METHOD में होगा क्या, सबसे पहले सेलेक्ट किया जाएगा एम फैक्टर को। एम फैक्टर कहने का मतलब क्या है, जो टोटल स्टूडेंट्स हैं, मान लीजिए आपके यहाँ पे टोटल स्टूडेंट्स अगर नब्बे हैं तो नब्बे को तीस से भाग दे देंगे तो कितना होगा, थ्री। तो थ्री जो होगा वही उसका एम कहलाएगा, मतलब सैम्पलिंग इंटरवल, ठीक है। उसके बाद में उसके बाद में आपको बोला जाएगा कि ड्रॉ कीजिए चीट को। CHIT AND DRAW METHOD से हम लोग शुरू करेंगे और उसमें जो भी चीट्स हैं, जितने भी स्टूडेंट्स का है, सबका रोल नंबर लिखकर हम लोग ड्रॉ करेंगे। ड्रॉ करेंगे तो मान लीजिए सबसे पहले रोल नंबर अगर टेन आ गया तो टेन आ जाने के बाद में वही national achievement survey ID number one हो जाएगा। उसके बाद में जो दूसरा रोल नंबर होगा उसमें तीन जुड़ जाएगा, मतलब नेक्स्ट रोल नंबर जो होगा वह होगा दस के बाद में तीन जोड़ दिए तो तेरह हो गया, तो थर्टीन रोल नंबर। उसी तरह से सिक्सटीन, फिर सिक्सटीन में थ्री ऐड कीजिए नाइनटीन, इस क्रम में चलता रहेगा। तो यहाँ पे समस्या क्या है, अगर मान लीजिए आपके स्कूल में नब्बे बच्चे हैं, आपके सेक्शन में नाइन बच्चे, नाइन्टी बच्चे हैं, इस तरह के बच्चे हों, उसी ड्रॉ को उसी को उठा लिया जाए तब क्या होगा, क्या रिवर्स में आएगा? इस चीज़ को क्लियरली नहीं बताया गया है। तो आप इतना मान के चलिए, मेरी सोच कहती है कि केवल वन टू टेन रोल नंबर का चीट बनाया जाएगा, उसी में से ड्रॉ किया जाएगा और उसके बाद में आगे बढ़ते हुए चले जाएंगे। ठीक है, तो इससे क्या होगा, सुविधा होगी सैम्पलिंग इंटरवल को ऐड करते जाने में, क्योंकि सैम्पलिंग इंटरवल को माइनस करने का कोई एग्जाम्पल या फिर इसमें कोई इंडिकेशन नहीं दिया गया है। उम्मीद कर रहा हूँ पूरी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं कितने बच्चे एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। तो आप ये समझ गए हैं कि एट में अगर तीन सेक्शन है तो तीनों सेक्शन का national achievement survey नहीं होने जा रहा है, किसी एक सेक्शन का होगा और उसमें भी केवल तीस बच्चों का ही होने जा रहा है। बात समझ में आ गई होगी। तो कोई तीस बच्चा ही एग्ज़ाम देगा, उसी तरह से टेन में या उसी तरह से क्लास फाइव में। इसीलिए CHIT AND DRAW METHOD क्या है आप समझ गए, कैसे करके आपका नंबर आएगा, आप ड्रॉ में आएंगे या नहीं आएंगे वो डिपेंड किस तरह से करता है, वो लॉटरी पे डिपेंड करता है। फिलहाल हम लोग जान चुके हैं कौन-कौन से स्कूल और कौन-कौन से क्लास सेलेक्टेड हुए हैं। तो और भी इंफॉर्मेशन जो भी होगा, अपडेट होगा, नेक्स्ट वीडियो में लाकर मैं आपको बताऊंगा। Thank you very much for watching.